सरकारी नौकरी करने के लिए योग्यता होती है। अच्छी प्राइवेट नौकरी चाहिए तो आपको बढ़िया कॉलेज से डिग्री हासिल करना होगा और सरकार चलाने के लिए किसी व्यक्ति के पास कोई डिग्री होना जरूरी नहीं है। यही वजह है कि निरक्षर से सिर्फ साक्षर कहे जाने वाले लोग भी चुनाव में किस्मत आजमा लेते हैं और ऐसे ही लोग चुनाव जीतने के बाद प्रदेश और देश की जनता के भाग्य विधाता भी बनते हैं। The West Bengal election watch और एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स मतलब एडीआर की रिपोर्ट पर गौर करेंगे तो पाएंगे कि बंगाल में 17 अप्रैल को पांचवें चरण के लिए होने वाले चुनाव में दो उम्मीदवार ऐसे हैं जिन्होंने खुद कहा है कि वो निरक्षर हैं। दोनों पढ़ना लिखना कुछ भी नहीं जानते। 6 लोगों ने चुनाव आयोग को शपथ पत्र देकर कहा है कि वो साक्षर हैं, यानी उन्हें अपना नाम लिखना आता है। एडीआर की रिपोर्ट से पता चलता है कि पश्चिम बंगाल चुनाव के पांचवें चरण में 125 ऐसे कैंडिडेट्स अपनी किस्मत आजमा रहे हैं जिनकी शैक्षणिक योग्यता 5वीं से 12वीं तक बताई गई है। यह नहीं बताया गया है कि वो 12वीं पास है या नहीं। यानी चुनाव लड़ रहे कुल उम्मीदवारों में से 39% ने कभी कॉलेज का मुंह नहीं देखा। इन कैंडिडेट्स में 182 या 57% ने अपनी योग्यता स्नातक या उससे अधिक बताई है। 3 कैंडिडेट्स ने कहा है कि उनके पास डिप्लोमा की डिग्री है। पांचवें चरण में कुल 319 उम्मीदवार मैदान में हैं। पूर्वी वर्धमान में 44, उत्तर 24 परगना में 110, नदिया में 61, दार्जिलिंग में 40, जलपाईगुड़ी में 56 और कलिम्पोंग में 8 कैंडिडेट्स चुनाव लड़ रहे हैं। पश्चिम बंगाल की 294 विधानसभा सीटों के लिए 27 मार्च से 29 अप्रैल के बीच 8 चरणों में चुनाव कराए जा रहे हैं। 4 चरणों में 27 मार्च, 1 अप्रैल, 6 अप्रैल और 10 अप्रैल को वोटिंग हो चुकी है। बाकी बचे 4 चरणों की वोटिंग 17 अप्रैल, 22 अप्रैल, 26 अप्रैल और 29 अप्रैल को होगी। सभी सीटों पर मतगणना 2 मई को एक साथ कराई जाएगी। साल 2011 के विधानसभा चुनाव में बंगाल में कुल 87.85% वोटिंग हुई थी, जबकि साल 2016 में 83.02% लोगों ने अपने मताधिकार का प्रयोग किया था। इस अपडेट में इतना ही। बंगाल चुनाव से जुड़ी हर बड़ी खबर के लिए बने रहिए हमारे साथ।
Prabhat Khabar.com, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।